हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बोट नेक ब्लाउज़ पे कितना नेक डीप देना है और कितना नेक का चौड़ाई लेना है, चौड़ाई के हिसाब से आप नेक डीप कितना ले सकते हो, स्टेप बाय स्टेप मैं इस वीडियो पर आज पूरा बताऊंगी। तो आप बोट नेक पे, ये बोट नेक ब्लाउज़ है, तो बोट नेक ब्लाउज़ के आप नेक का जो चौड़ाई है ये आप अपने हिसाब से ले सकते हो। 4.5, 5 इंच, 5.5 जितना आपको अच्छा लगे आप अपने हिसाब से ये ले सकते हो। लेकिन ये बोट नेक के साथ आपको जो ये जो नेक डीप थे, ये नेक डीप पे आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि बोट नेक पे बैक साइड पे और फ्रंट साइड पे दोनों साइड पे आपको ये जो नेक डीप थे ये सेम रखना है। अगर आपका बैक और फ्रंट दोनों का नेक डीप सेम होगा तब आपका ये ब्लाउज परफेक्ट होगा। उसके बाद देखिए नेक डीप कितना देना है, चौड़ाई आप ज़्यादा ले सकते हो, अपने हिसाब से ले सकते हो, लेकिन इसका जो नेक डीप थे, ये जो नेक डीप थे ये आप 4 इंच से आगे नहीं ले सकते हो। अगर 4 इंच से 4.5 भी आप रखोगी तब आपका ये जो बोट नेक है ये परफेक्ट नहीं होगा। जब आप नेक डीप 4.5 इंच से ज़्यादा रखोगे तब क्या होगा, पहनने के बाद यहाँ से बहुत ज़्यादा फैब्रिक एक्स्ट्रा ऐसे निकल आएगा, ऐसे फुला हुआ रहेगा, देखने में ऐसा लगेगा इतना मिनिमम 1 इंच या 1.5 इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा है। तो ये प्रॉब्लम इसलिए होता है क्योंकि आप बोट नेक पे नेक डीप ज़्यादा लेते हो, तो बोट नेक पे आपको नेक डीप ज़्यादा नहीं लेना है। आप नेक का चौड़ाई ले सकते हो लेकिन डीप आपको कंट्रोल में लेना है, मिनिमम 3.5 इंच या अगर ज़्यादा होता है, बहुत हेवी साइज है तो 4 इंच तक आप ले सकते हो। और देखिए जब इस तरह का होता है, ये भी बोट नेक है, जब इस तरह का होता है देखिए फ्रंट पे बोट नेक है और बैक साइड पे देखिए इस तरह से ओपन है। तो जब इस तरह का होता है तब आप फ्रंट साइड पे जितना चाहो आप अपने हिसाब से डीप ले सकते हो, 4.5 या 5 इंच आप ले सकते हो। लेकिन जब बैक और फ्रंट दोनों साइड पे बोट नेक होता है तब आपको ये जो डीप है ये कम लेना है। तो देखिए मैं यहाँ से ले रही हूँ समझाने के लिए। मैं सपोज मेरा शोल्डर 7.5 इंच है, यहाँ तक मेरा शोल्डर है, तो यहाँ से आपको थोड़ा सा डाउन करना है। आप आप हाफ इंच भी ले सकते हो या पौने एक भी डाउन कर सकते हो। उसके बाद आपको नेक का चौड़ाई कितना देना है ये आप अपने हिसाब से दे सकते हो। ये 5 इंच भी दे सकते हो, आप 5.5 इंच भी ले सकते हो। यहाँ तक चौड़ाई आप अपने हिसाब से ले सकते हो, लेकिन इसका जो डीप है ये आप ज़्यादा नहीं ले सकते हो, आप ये 4 इंच तक ले सकते हो। 4 इंच से ज़्यादा अगर होगा तब तो पहनने के बाद आपका ये जो ब्लाउज है कभी फिटिंग नहीं होगा। तो देखिए मैं यहाँ से 4 इंच लिया, फिर इसको शेप देना है।
इस तरह से। अब यहाँ पे देखिए नेक का शेप कैसे देना है, ये इस तरह से राउंड पे नहीं होगा, ऐसे नहीं होता है बोट नेक पे। तो इसके क्या करना, आपको बोट की तरह देना है, इस तरह से यहाँ से देना है, इस तरह से। तो देखिए यहाँ पे कितना हुआ है, 2.2। देखिए 2 इंच लेने के बाद मैं और भी दो सूत लिया यहाँ से। तो इस तरह से आपको शेप आना है, ये आपका परफेक्ट है, ये आपका रॉन्ग हुआ है। जब इस तरह का होगा तब आपका ये जो नेक का है पहनने के बाद आपका यहाँ पे फिटिंग्स कभी नहीं होगा। जब इस तरह से होगा तब आपका बहुत अच्छा फिटिंग्स होगा। अभी देखिए इसको मिलाना है, मैंने मिला लिया। अभी आर्म होल कितना लेना है, यहाँ पे मैंने 6.5 इंच लिया। आप ये पौने सात तक ले सकते हो, उससे आगे नहीं चाहिए। फिर यहाँ से मिलाना है। उसके बाद देखिए ये होगा फ्रंट के लिए, तो बैक के लिए और फ्रंट के लिए दोनों अलग-अलग होता है। सपोज ये 36 के हिसाब से मैं 36 साइज, तो 36 का चौथा हिस्सा होता है 9, तो मैं यहाँ पे 9 इंच पे पॉइंट दिया। उसके बाद जितना आप चाहो अपने हिसाब से ले सकते हो। मैंने 2.5 इंच लिया यहाँ तक। तो अब इसको शेप देना, तो शेप कहाँ से देखिए, आर्म होल का शेप कहाँ से होगा, हाफ इंच, यहाँ से हाफ इंच से होगा। इस तरह से यहाँ से हल्का सा डाउन करके देना है नीचे की तरफ। तो ये हो गया बैक के लिए। अभी हमें फ्रंट के लिए देना है, तो फ्रंट के लिए कितना देना है, आपको जब किसी की ब्लाउज के लिए मेजरमेंट लेते हो तो यहाँ से छाती का मेजरमेंट होता है, लगभग आपको यहाँ से इतना दूरी से फ्रंट साइड पे आपको मेजरमेंट लेना है, कितना उसका फैब्रिक चाहिए। तो ये मिनिमम 13 या 14 इंच होता है, उससे ज़्यादा नहीं होता है टोटल। अगर आपको किसी के यहाँ से मेजरमेंट लेने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है, आपको समझ में नहीं आता है किस तरह से लेना है, तो आपको क्या करना है, यहाँ से सीधा आप 1 इंच या पौने एक अंदर की तरफ इस तरह से लीजिएगा। फिर यहाँ से इसको मिला देना है ऐसे। तो मिलाने के बाद ही आपको फ्रंट के लिए शेप देना है। देखिए ये हो गया आपका फ्रंट, हो गया बिल्कुल बराबर, क्योंकि बैक साइड पे, बैक साइड के हिसाब से आपको फ्रंट का आर्म होल मिनिमम पौने एक इंच कम होना है। इसके बाद इस तरह से नॉर्मल जिस तरह से होता है सेम तरीके से आपको मेजरमेंट लेना है, लेकिन आपका होता है मेन होता है ये नेक, ये जो नेक डीप है ये आपको 4 इंच से ज़्यादा नहीं लेना है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक का चौड़ाई आप अपने हिसाब से ले सकते हो, लेकिन ये जो नेक का डीप है ये आप 4 इंच से ज़्यादा नहीं ले सकते हो। अगर आप 4 इंच से ज़्यादा रखोगे तब आपका ब्लाउज कभी फिटिंग्स नहीं होगा नेक साइड पे। तो, तो बोट नेक ब्लाउज पे अगर आप ये दोनों बात को ध्यान में रखते हुए ब्लाउज काटोगे तब आपका ब्लाउज बिल्कुल ही परफेक्ट होगा। ये सेम तरीके आपको कुर्ती या कमीज पे करना है, तब आपका कुर्ती या कमीज और ब्लाउज कोई भी हो आपका परफेक्ट फिटिंग होगा। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।